दूर होगी डेंगू की विमारी जब होगी इसमें हम सब की भागीदारी हॉस्पिटल से डॉक्टर नेदरपाल हमारे साथ हैं एक बर उनसे बातचीत कर लेते हैं कि क्या कुछ प्रिकॉशन्स आप लोग लें कि आप सब लोग इससे बच कर रहे हैं क्यूंकि कुरोना के बाद जहां अभी हम इससे बाहर निकले नहीं थे कि डेंगू का अटाक जो है देखने को मिल रहे हैं अगर बातचीत कर लेते हैं जी सर क्या कुछ बताना चाहेंगे फिलाल अगर डेंगू की बात करें अभी कुरोना से हम निकले नहीं थे कि डेंगू का अटाक स्टार्ट हो गया है लगबग कितने केसिज रोज आप देख रहे हैं अगर यहां की बात करें देखिए लगबग जो रोज फ्रेश केसिज की एवरेज है है हम एट तो टेन केसिज आठ से दस केसिज हम डेली रिपोर्ट कर रहे हैं जो एक एवरेज जा रहे है पिछले लगबग दस पंदेंद से अगर मैं बात करू तो और अगर सबसे बड़ी बात इसके अंदर यही है कि एक पैनिक सिच्विशन है हमारे शैर के अंदर और हम सबसे यही गुजारिश करते हैं कि पैनिक होने का डर नहीं है ये प्रॉब्लम कोविड जैसी खतरनाक नहीं होती है अगर इसका टाइमली रहते है समय रहते है इसका कर लिया जाए। लिया एक young patient हो बहुत matter करता है, इसमें कोई दोराई नहीं है जो सबसे बड़ा reason है delayed death का, या जो delayed mortality आ रहे हैं patient की, वो reason है कि delayed treatment हो रहा है patient delay कर रहे हैं हम सब को बार-बार ये कह रहे हैं कि किसी को भी अगर day one पे symptoms आ जाते हैं तो बचाव यही है कि अपने नजदीकी physician से जाकर मिल ले वो symptoms के इसाब से आपके test के इसाब से आपको guide कर देंगे कि आपको घर पे रह के manage करना है आपको hospitalized होना है maximum patient घर पे manage हो सकते हैं अगर वो पहले day one day two पे physician के contact में आ जाए अक्सर जहां हमें नुकसान देखना पड़ रहा है या मैं ये कहूँ कि हमारे पास भी ओकर complicated patient आ रहे हैं जिसमे mortality का risk ज़्यादा है मरने के chance ज़्यादा बढ़ जाते हैं वो 5-7-8-10 दिन के बाद आ रहे हैं उसमें 4-5 दिन घर पे treatment होता है self-treatment जिसको बोल देते हैं they don't know medicine लेनी क्या है क्योंकि उसके भी अपने side effect है self-treatment के आप बात कर रहे हैं बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनको अभी तक symptoms का भी नहीं पता है ठीक है तो एक बर हम symptoms पर पहले discuss करते हैं लोग at least जागरू को कि यह यह symptoms आते ही first stage पर ही अपने physician से वो contact कर ले तो क्या कुछ basic symptoms रहते हैं starting stage पर कि जब हमें doctor से contact करना चाहिए साथ की साथ यह ऐसा बुखार है इसको identify करना बहुत ही असान है इसके जो symptom आएगे जो हमारे पास young patient healthy patient थी उनकी पहली statement यही होती थी कोई जानकार भी है रहे relative यह phone करता है कि सर ऐसा बुखार मुझे कभी life में नहीं हुआ इसका मतलब क्या है कि वो fever तो 100-103 किसी भी stage भी आ सकता है इसके अंदर बहुत ज़्यादा सिरदर्द होगा आपको back एक बहुत ज़्यादा होगा शरीर तूट जाएगा patient यही कहेगा within 24 hours की सर में जो खड़ा नहीं हो जा रहा young patient की बात करो old day तो जादे ढिला हो सकते है यह ऐसा बुखार इसकी symptoms ही खराब है शुरु आतिस रिजिस के अंदर तीन से चार दिन यह बुखार पूरे शरीर को तोड़ता है body X बहुत ज़्यादा होते है इसलिए इसको break bone fever भी कहते है हडिया बहुत ज़्यादा तूटती है अगर आपको यह election आ रहे है तो आपको immediately अपने physician से contact कर लो सबसे पहला काम safety के लिए क्या कर सकते है immediately quimer patient एक दिन वेट कर लेते है तो आपको हर 4-6 गंटे बाद simple जो crossin आती है paracetamol आती है वो safest medication है ताकि आपका fever 100-103 cross ना करे तो जैसा कि sir ने बताया कि main जो इसके symptoms रहते हैं वो आपको body एक बहुत जादा होने वाला headache, backache इस तरीके के symptoms आते हैं fever रहता है और अगर इस तरीके के symptoms आते हैं तो delay बिल्कुल भी ना करें क्योंकि first stage पर जो है इसको control किया जा सकता है और death rate को भी जो है control किया जा सकता है लेकिन अगर आप बास से 7 दिन के बाद self medication करकर बाद में डॉक्टर के बास जा रहे हैं तो उसको लेकर जो है काफी जादा दिक्कते आगे खड़ी हो सकती है और अगर medication की बात करें चले एक दिन आपने देखना भी है तो जैसा कि सर ने का कि हर 4 से 5 घंटे की gap पर आप एक simple crossing की tablet ले सकते है परसे टमॉल ले सकते है ताकि जो temperature है वो under control रहे इसके बाद बात कर लेते हैं सर अगर delay हो भी जाते हैं patients थोड़ी late भी आते हैं उसके बाद क्या कुछ रहता है देखे उसके बाद depend करता है कि patient की stage पे है सवाल ये उड़ता है कि जो patient delayed आ रहे हैं अगर young patient healthy है इसमें कोई दोराई नहीं है अगर young patient होगा तो उसके recovery के chances जाते हैं आपको ध्यान उन पे जुरूर देना है उन पे तुम chance ले ही नहीं सकते जो patient high risk है क्योंकि आम जनता का ये सवाल बनता है हमारा फर्ज़ बताना की कौन सी population ऐसी है जिसके अंदर mortality के जान जाने के जादा chances है बच्चों में chance नहीं लेना है old age में chance नहीं लेना है किशी को sugar है, blood pressure है हमारे पास कुछ patient admit हो है जो कि dialysis पे चल रहे है kidney patient नहीं chance ले सकते आप liver failure के patient है जिनका लंबा treatment चल रहा है जोन की immunity बीमारी से लड़ने की शमता पहले ही बहुत कम है वो तो 2-3 दिन के अंदर ही इतने down चले जाएगा उनको बचाना मुश्किल हो जाते है उनको patient high priority पे है कि उनको जितना जल्दी से जल्दी हो सके आपको ले के आना है delayed treatment हो भी रहा मैं यही कहूँगा देखे जितना जल्दी आप पहुंचेंगे वो आपके लिए better रहेगा हाँ अगर देखो कि patient आया भी हमारे पास complicated patient आये है कुछ mortalities होगी इन categories में जाता होगी जो मैंने आपको बताया है ज्यादा तर patient survive कर जाते है तो जैसा कि sir ने बता कि अगर आपके घर पे किसी बच्चे को इस तरह के कोई भी symptoms है बुजर्गों को है तो उनको बिल्कुल भी देर ना करें अपने nearest doctor को जरूर से जरूर दिखाए consult जरूर करें क्योंकि इन में mortality rate काफी जादा होगा और साथ ही साजिन को भी diabetes है liver की कोई problem है या पहले से कोई भी उनकी medications चल रही है तो उस case में जो risk है वो जादा बढ़ जाता है जहां पर condition serious हो जाती है वो stage कब आती है क्या matter होता है इसका जो routine protocol है fever का 90% से ज़्यादा patient के अंदर पहले 3-4 दिन के अंदर platelets बहुत ज़्यादा डाउन नहीं आएंगा fever परिशान करेगा सिरफ आपको उस वक्त fever को डाउन रखना है body को hydrate अच्छा रखना होता है घर पे हो तो आप floor intake करेंगे hospital आज़ेंगा आई-वे floor दिये दिया जाता है 3-4 दिन बाद जो fever डाउन आना शुरू होता है एक बार वो phase आता है 5-6-7 दिनके platelets डाउन आते है मैं फिर इस बात पर stress करूँगा platelet का उतना डर नहीं है जो complications हुई है या हो सकती है इसमें जान जाने का खत्रा है वो liver damage का है और chest के अंदर infection का फैल जाना है आम लोग platelet को लेके घबरा जाते हैं हर bed पे मैं हम patient को यही समझाते हैं कि आपको platelet को लेके चिंता नहीं करनी है पंदरा बीस धार पे platelet चले जाते हैं platelet इंफ्यूज कर देते हैं वो भी safe है और अगर 20-25,000 से उपर platelet चल रहा है तो बगहर platelet के ही recover होने ही होने है जिस चीज़ पे जान देना है आपको अगर आपको सांस की तकलीफ हो रही है पेट दर्द हो रहा है वर्मिटिंग सारी है खड़ा ही नहीं हो आ जा रहा है ये complications के sign है जिसको एक doctor hospital में रहे के control किया जा सकते है तो ये समझने वाली बात है कि actual में डरना किस बात से है लोग platelet से डरते है भागते है, panic situation हो जाती है नहीं, platelet उतनी बड़ी चीज नहीं है platelet कम होने का मतलब सिर्फ यही है कि आपका बोडी का immune system down हो गया हम इस सिर्फ उक बूस्ट अप करने है डाइट से, supportive treatment से तो platelet तो automatically बोडी ने खुद ही बनाने होती है डाइट के अब बात कर रहे है डाइट basically क्या लेनी चाहिए अगर कोई डेंगो से सफर कर रहा है starting stage है, घर पे medications चल रही है क्या-क्या चीज़े वो ले सकते हैं और क्या-क्या चीज़े एवाइड कर सकते हैं रूटीन में जो हम चीज़े समझाते हैं क्योंकि इसमें liver की problem आती है gastritis बहुत जाद होती है vomiting बहुत जाद होती है तो हम liquid diet suggest करते हैं शुरुआत में patient acceptability अच्छी है तो आप उसको soft diet पे रख सकते हैं बाहरे चीज़ ना खिलाएं उसको fruits बहुत जादा खिलाएं लसी, दही, पानी liquid किसी भी form में आप उनकर 2-3 liter आप उसको fluid daily जरूर दे और हलकी diet पर रखे 4-5-6 दिन जब तक ये problem आपको परिशान करती है देखो, पेट भरना है, खाले पेट तो रहना नहीं है लेकिन बहुत जादा hard diet, routine वाली diet अपनी थोड़ी सी soft diet पे कर लेंगे अगर डेंगू के spread की बात करें जैसे करोना था वो तो आपको पता की टच करने से भी हर चीज से spread हो रहा था डेंगू का कैसे रहता है, किस तरीके से ये spread होता है, नहीं होता है, क्या है ये mosquito bite से होता है और एक चीज हमें समझनी पड़ेगी जो एक problem है, जो कि अभी भी हमारी population में हर चेबार यहीं बोलता हूँ, कि mosquito bite अब बचाओ क्या है, अब आपको पता है COVID से बचना कैसे है, अईससे बचने का तरीका एक ही है, आपको mosquito bite को avoid करना पड़ेगा, कैसे करना पड़ेगा, कब से पहले अपने घर को ठीक रखे हैं, कहीं भी पानी collect हुआ पड़ा है, गमलो में, कूलर में कहीं पर भी, तो वो natural सी बात है वहाँ पे वो आएगा ही आएगा, सबसे पहले का हम यह रखना, और हमारी Indians की सबसे बड़ी problem क्या है, कि हम अपने घर को तवज्जो देते हैं, घर की सामने नहीं देते हैं, मैं अपने sector की बात करूँ कहीं कि मैं बात करूँ आपको इतनी गंदगी मिलेगी आपको हम यह सोचते हैं कि मैंने घर का कोड़ा सामने डाल दिया, वहाँ पाने गठर, मुझे कोई फरक नहीं पड़ता, सामने तो पारकी है अगर वहाँ पे पाने गठर हुआ पड़ाया है, तो मच्छर तो वहाँ भी होगा, बच्चे वहाँ भी खेल रहे हैं पहला तो यह ध्यान दीजिए, दूसरा सबसे हमेशा बोलते हैं, स्वेरे शाम बच्चे खेलते हैं, बज़ूर्ग सैर करते हैं पार्क में जाते हैं, अच्छी बात है उस दोरान आपको अपने फुल स्लीव्स, फुल ट्राउजर्स या शॉर्ट नहीं डालने हैं आपने पूरा उपर से नीचे तक कवर करके चलिए, शूज डालके चलिए रीजन ही वह यह, अगर आप यह कर लेंगे मॉस्केटों बायट के चांस आपके 90% जादा कम हो जाएंगे, तो आपको डेंगो होगा क्यों और यह बचाव मुझे ऐसा लगता है कि बहुत हमारी सारी जंता ही अंजाना मैं रोज देखता हूँ अब हम किस-किस को समझाएंगे, लेकिन यह हमारे लिए सबसे बड़ा मैसेज, आज की रेट में कहरे हो मैसेज है कि इससे बचने का तरीका ही यही है तो जैसा कि सर ने बताया कि अगर आप लोग शाम को वाक पे जा रहे हैं, जिम जा रहे हैं, कहीं पर भी बाहर निकल रहे हैं, टोटली कवर्ट रखी अपने बोड़ी को, फुल स्लीव्स ही पहनी, अपर भी लोड भी जो है, कम्प्लीट नीचे तक आप जो है कवर्ट होने चाहिए, क्यूंकि शौच अगर जाएंगे, मॉस्केटो बाइट का खतरा काफी जादा बढ़ेगा, और उसी से डेंगू स्प्रेड होने का भी जो चांसेज है, वो काफी जादा बढ़ जाते हैं, और जैसा कि सर ने कहा कि आसपास सफाई का ध्यान रखना बहुत ही जादा जरूरी है, ये नहीं है क घर में सफाई कर ली ठीक है, घर के आसपास बाहर का भी जो है, जरूर से जरूर ध्यान रखें, वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी मत बूलिएगा, सर जाते जाते कोई एक मैसेज, हमारा सबसे ये मैसेज है कि इसके जो मैंने बचाओ का तरीका बताया उसको फोलो करें और अगर किसी को बुखार है, तो तुरंत अपनी फिजीशन से कॉंटेक्ट जरूर करें, गबराई नहीं, पैनिक होने की जूरत नहीं है, अगर आप समय रहते इस चीज़ का टीटमेट करा लेंगे, तो जान जाने का खत्रा लगबग ना के बरापर है, तो जैसा कि सर ने लाइफ तस्वीरें आप देख रहेते करनाल के विर्ख ऑस्पिटल से सहोगी साहिल शर्मा के साथ मनी रवाटा टिप्टा फर्याना करनाल